Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को indirect speech में चेंज करना बताया गया है। इंट्रोगेटिव जो सेंटेंस हैं ये ज़्यादातर एग्ज़ाम में पूछे गए हैं अभी class 10th UP board के, तो हमें इन सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। तो इसमें मैंने 10 सेंटेंस लिए हैं और उनको indirect speech में चेंज करना बताया है। साथ ही साथ मैं उनको चेंज करने के जो नियम हैं वो भी समझाऊंगा। तो देखिए, पहला sentence, do you know the way to the station, क्या आप स्टेशन का रास्ता जानते हो? I said to अंकित, मैंने अंकित से कहा। ये सब्जेक्ट है तो इसे हम सबसे पहले लिखेंगे आई। इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ये, सिंगल इंट्रोगेटिव। तो ऐसे में सेड टू की जगह पर आता है आस्क्ड या इंक्वायर्ड ऑफ। तो I asked Ankit, asked, asked की जगह पर ये ऑब्जेक्ट दिया है एक्चुअली इसका अंकित, तो हम इंक्वायर्ड ऑफ भी रख सकते हैं। इंक्वायर्ड ऑफ अगर ऑब्जेक्ट हो तब रख सकते हैं हम इंक्वायर्ड ऑफ। तो I asked अंकित, इसके बाद यहाँ से कंजंक्शन if या वेदर लगेगा, इफ लग जाएगा। इफ की जगह पर हम क्या लगा सकते हैं, वेदर। If की जगह पर हम वेदर भी लगा सकते हैं। I asked Ankit if, अब देखिए ये इंट्रोगेटिव का क्रम है, सहायक क्रिया पहले है, कर्ता बाद में है। कर्ता हम यहाँ पर पहले रख देंगे, असर्टिव के क्रम में चेंज कर देंगे इंट्रोगेटिव का क्रम। अब ये सेकंड पर्सन है, ये ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार, अंकित के अनुसार बदलेगा। अंकित का प्रोनाउन ही, तो यू की जगह पर ही आ जाएगा। ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट बदलेगा पास्ट इंडेफिनिट में, क्योंकि प्रेजेंट टेंस है हमेशा पास्ट में बदलता है। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, अब पास्ट इंडेफिनिट में बदलेगा और अफर्मेटिव में भी होगा ये सेंटेंस। तब पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव में क्रिया की सेकेंड फॉर्म लगती है न्यू। अब इसके बाद आगे knew the way to the station, ये सेम टू सेम आएगा, फुल स्टॉप। तो हो जाएगा I asked Ankit if he knew the way to the station. इसके बाद हम दूसरा देखते हैं। My father said to me, मेरे फादर ने मुझसे कहा, how have you done your homework, तुम, तुमने अपना होमवर्क कैसे किया है। ये डबल इंट्रोगेटिव का है। ये देखिए my father सेट टू की जगह पर आस्क्ड या इंक्वायर्ड ऑफ, तो हम यहाँ पर रख देते हैं इंक्वायर्ड ऑफ मी। अब ये हाउ कंजंक्शन हो जाएगा। डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है कि जो क्वेश्चन वर्ड होता है वही कंजंक्शन का भी काम करता है। हाउ, अब यू देखिए, ये इंट्रोगेटिव का क्रम है, पहले सहायक क्रिया है फिर करता है, तो हम इसको असर्टिव में बदलेंगे तो कर्ता पहले आ जाएगा यू, और ये बदलेगा यू सेकंड पर्सन है, कर्म के अनुसार बदलता है मी के अनुसार। मी यू कर्ता कारक है तो मी का कर्ता कारक आएगा आई। हैव का हैड, प्रेजेंट परफेक्ट का हो जाएगा पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट टेंस का पास्ट टेंस। इसके बाद डन। योर देखिए ये भी सेकंड पर्सन है, संबंध कारक है यू का, ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है मी के अनुसार, तो मी का संबंध कारक आएगा योर की जगह पर my, my homework. Full stop, question mark हट जाता है, फुल स्टॉप लगता है, इन्वर्टेड कॉमा भी हट जाता है, तो हो जा-, हो जाएगा my father inquired of me how I had done my homework. इसके बाद हम देखते हैं तीसरा, she said to me where did he go yesterday. ये भी डबल इंट्रोगेटिव का है, तो सी सेड टू का आस्क्ड या inquired of, she asked me, conjunction यही आ जाएगा वेयर। पास्ट इंडेफिनिट है, पास्ट इंडेफिनिट बदलता है पास्ट परफेक्ट में। ये असर्टिव के क्रम में चेंज होगा, कर्ता पहले आ जाएगा ही, और ब-, जाएगा ये पास्ट परफेक्ट में, तो क्या हो जाएगा had, where he had, go की थर्ड फॉर्म गॉन, यस्टरडे का द प्रीवियस डे। इसके बाद आगे देखते हैं, I said who are you, मैंने कहा तुम कौन हो, तो I said का आस्क्ड, यहाँ पर हम इंक्वायर्ड ऑफ नहीं रख सकते क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं दिया इसका। अब ये कंजंक्शन हो जाएगा हु, प्रश्नवाचक शब्द ही कंजंक्शन होता है। अब देखिए ये कर्ता है तो कर्ता पहले आएगा यू। अब देखिए यहाँ पर सेकंड पर्सन जो यू होता है एक ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, ऑब्जेक्ट नहीं है तो हम अपनी तरफ से ऑब्जेक्ट मानेंगे। जैसे हमने यहाँ पर, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं माना, ये गलती से छूट गया, हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट हिम मान लिया, तो हो जाएगा आई आस्क्ड हिम, क्योंकि हमें यू को चेंज करना है। अब यू देखिए ये कर्ता यहाँ पर आ जाएगा और ये हिम के अनुसार बदल, बदल जाएगा, हिम का कर्ता कारक ही। अगर हम यहाँ पर हर मानते तो यहाँ पर हो जाता सी, यहाँ पर अगर हम देम मानते तो दे हो जाता यहाँ पे। आर का प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टेंस में वाज हो जाएगा।
Full stop. तो यहाँ पर हिम जैसे ऑब्जेक्ट आ गया तो हम आस्क्ड की जगह पर इंक्वायर्ड ऑफ भी रख सकते हैं। I asked him who he was, full stop. इसके बाद आगे इस तरीके के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं। अगला है Ram said to her how much water do you drink daily. तो राम सेड टू का हो जाएगा आस्क्ड, इंक्वायर्ड ऑफ भी रख सकते हैं। राम आस्क्ड हर कंजंक्शन, अब देखिए डबल इंट्रोगेटिव का है तो यही आएगा हाउ मच, और हाउ मच के साथ संबंधित शब्द आता है तो ये इसी के साथ ही रहेगा, हाउ मच वाटर दोनों साथ में रहेंगे। How much water, present indefinite बदलेगा पास्ट इंडेफिनिट में। और ये अब देखिए ये कर्ता पहले आएगा, यू सेकंड पर्सन हर के अनुसार तो हो जाएगा हर, हर का कर्ता कारक सी। पास्ट इंडेफिनिट में बदलेगा, अफर्मेटिव में बदलना है तो अफर्मेटिव में पास्ट इंडेफिनिट की सहायक क्रिया डिड नहीं लगेगी, क्रिया की सेकंड फॉर्म लगती है अफर्मेटिव में, तो ड्रिंक की सेकंड फॉर्म ड्रैंक और डेली, तो ये पूरा हो जाएगा Ram asked her how much water she drank daily, full stop, question mark हट जाता, फुल स्टॉप लगता है। इसके बाद आगे देखते हैं, द टीचर सेड, टीचर ने कहा which boy was making a noise in the class. तो देखिए द टीचर आस्क्ड, ऑब्जेक्ट नहीं है, हम इंक्वायर्ड ऑफ नहीं रख सकते हैं। विच के साथ भी संबंधित शब्द आता है तो एक कंजंक्शन बनेगा तो बॉय इसी के साथ रहेगा, विच बॉय। वॉज का हैड बीन। इसके बाद आगे making a noise in the class, full stop. इसके बाद आगे Geeta said to Meena will you like to help me today. Geeta ने मीना से कहा क्या तुम मेरी हेल्प करोगे आज। तो Geeta asked Meena, conjunction if है वेदर, तो हम यहाँ पर वेदर लगा देते हैं। यू बदलेगा मीना के अनुसार तो हो जाएगा सी, करता पहले। अब देखिए गीता का भी प्रोनाउन सी, मीना का भी प्रोनाउन सी, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा कोष्टक में कि जो सी आया है ये मीना के अनुसार आया है, कोष्टक में लिख देंगे। जब दोनों मतलब जैसे दोनों लड़कियाँ हैं ना तो दोनों का प्रोनाउन सेम सेम होगा तो हमें लिखना पड़ता है। दोनों लड़के होते तब भी हम लिखते। बिल का वुड, उसके बाद like to help me, first person Geeta के अनुसार, गीता का प्रोनाउन सी, मी कर्म कारक है तो सी का कर्म कारक हर। अब ये भी बताना पड़ेगा कि ये हर किसके अनुसार आया है, गीता के अनुसार। टुडे बदलता है दैट डे में, फुल स्टॉप। सभी ये जो सेंटेंसेस हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद आगे देखते हैं, आगे dear students, class 10th English excellent guide में जो एक्सरसाइजेज दी गई हैं उनको सॉल्व किया गया है, आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगी सभी वीडियोस। और Direct indirect की एक कंप्लीट वीडियो भी मैंने बनाई है, आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। उसमें पूरा समझाया गया है, उसमें सभी सेंटेंसेस हैं, affirmative, negative, imperative, optative, exclamatory, complete video आपको मिलेगी। उसका लिंक आपको मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आगे my uncle said to me, तो माई अंकल सेड टू का asked me, conjunction if है वेदर, तो हम यहाँ पर लगा देते हैं वेदर। एक स्थिति होती है जब हम वेदर ही लगाते हैं, वेदर डैश और ये एक पूरा कंजंक्शन होता है। अगर यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच में कहीं पर और दिया है तब हम कंजंक्शन वेदर ही लगाते हैं, इफ नहीं लगाएंगे फिर। अब यू देखिए कर्ता पहले लगेगा, मी के अनुसार हो जाएगा आई, बिल का वुड, लेकिन आई के अनुसार क्या, क्या लगता है, शुड, आई के अनुसार बदला है शुड। इसके बाद देखिए ये कर्ता के बाद आएगा ना शुड, उसके बाद गो टू स्कूल टुमारो का होता है the next day, full stop. इसके बाद आगे did you meet him, my friend said to him, तो माय फ्रेंड सेड टू का asked him, conjunction if है वेदर, इफ लगा दिया। यू हिम के अनुसार हो जाएगा ही, हिम के अनुसार बदलेगा, हिम का कर्ता कारक ही आ जाएगा। ये डिड है past indefinite tense, past indefinite बदलता है पास्ट परफेक्ट में, तो हैड उसकी सहायक क्रिया होती है। मीट की थर्ड फॉर्म मैट हिम, तो हो जाएगा my friend asked him if he had met him. इसके बाद लास्ट है she said comma inverted comma शुरू, do you learn your lessons daily. तो इस सेंटेंस को आप सॉल्व कीजिए और कमेंट कीजिए। अगर आपका सेंटेंस सही होगा तो मैं इसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।